डियर फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है। मैं आप लोगों के लिए ये Indian Freedom Struggle रिलेटेड एक वीडियो लेकर के आई हूँ और मैं आप लोगों को 1885 से 1947 तक की सभी महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में बताऊंगी। पर अभी इस वीडियो में मैंने सिर्फ 1885 से 1916 तक की घटनाओं को कवर किया है। आप देख सकते हैं कि इस वीडियो में एक कॉलम में मैंने वर्ष लिखा हुआ है और उसके करस्पॉन्डिंग मैंने वो सारी महत्वपूर्ण घटनाएं लिखी हैं जो हमारी Indian Freedom Struggle की पार्ट थी और वो उस वर्ष में घटित हुई थी। तो और ये चीज़ मैं एक आपको सीरियल वाइज एक ऑर्डर में लाई हूँ ताकि इससे आपको याद होने में भी आसानी रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा जो ईयर है वो है 1885। अब 1885 ईयर मैंने इसलिए स्टार्ट किया है क्योंकि ये ईयर की अपनी एक अलग इम्पोर्टेंस है। दोस्तों, इस ईयर में इंडियन नेशनल Congress, भारतीय राष्ट्रीय Congress का गठन हुआ था और इसके गठन होने से, इसके फॉर्मेशन होने से अपने FreedomStruggle को एक दशा और दिशा मिली। आप इतना जान लीजिए कि ये अकेला एक संस्थान या संगठन नहीं था, इसके पहले बहुत ढेर सारे ऑर्गेनाइजेशंस, एसोसिएशंस, संस्थान, संगठन ये सब बनी हुई थी। जैसे कि मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दे देती हूँ। 1866, 1866 में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन बना था, इसे दादा भाई नवरोजी ने बनाया था। फिर 1867 में हमारा पूना सार्वजनिक सभा बनता है और इसे एम जी रानाडे ने बनाया था। वैसे ही एक और है मद्रास महाजन सभा, जिसे पी आनंद चार्लू और कुछ लोगों ने मिलके बनाया था। और ये तो सिर्फ तीन सेशन, तीन एसोसिएशन से ऐसे बहुत ढेर सारे एसोसिएशंस बने हैं। पर 1885 में जब Congress का गठन हुआ तब से सारे एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म मिला बहुत ढेर सारे नेशनलिस्ट को, पेट्रियट्स को, और ये ऑर्गेनाइजेशन टाइम के साथ बढ़ता ही चला गया। तो इसलिए 1885 की ये इम्पोर्टेंस है। तो हम लोग अब जल्दी से कुछ मेन पॉइंट्स देख लेते हैं 1885 और Congress रिलेटेड। वो ये हैं कि ये 28 दिसंबर 1885 को फॉर्म हुआ था, मतलब पहली बार लोग मिले थे। और ये लोग जिस जगह पर मिले थे वह एक संस्कृत कॉलेज था, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज, यह बॉम्बे बम्बई में था। तो ये एक पद्धति, एक नियम सेट हुआ कि जो भी जब भी लोग मिलेंगे, जिस जगह पर सेशन होगा वो से वो सेशन उस जगह के नाम पर ही कहलाएगा। तो क्योंकि ये कॉलेज बम्बई में था, इसीलिए पहला सेशन बम्बई अधिवेशन या फिर बॉम्बे सेशन के नाम से जाना गया। और इसके अध्यक्ष, मतलब जो प्रेसिडेंट थे, हर एक सेशन के प्रेसिडेंट घोषित होते थे और इस सेशन के प्रेसिडेंट थे व्योमेश चंद्र बैनर्जी। और ये व्योमेश चंद्र बैनर्जी हमारे पहले प्रेसिडेंट भी माने जाएंगे इंडियन नेशनल Congress के, जो जो 1885 में बना था। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और Congress से रिलेटेड कि Congress का जो गठन हुआ था वो ए ओ ह्यूम के नेतृत्व में हुआ था। ए ओ ह्यूम इंडियन नहीं थे, ये एक रिटायर्ड सिविल सर्वेंट थे, ये ब्रिटिश थे और इन्होंने कुछ Moderates जैसे दादा भाई नौरोजी वगैरह को साथ में लेकर के Congress का गठन किया था। और जब पहली बार लोग मिले थे उस कॉलेज में, तेजपाल गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में, तो वो 72 लोग थे। ये कुछ फैक्ट्स होते हैं एग्ज़ाम रिलेटेड। एक आध फैक्ट और, जैसे कि जब Congress बना था तो उस वक्त के वॉइस रॉय थे अपने लॉर्ड डफरिन, और ये लॉर्ड डफरिन थे और इनका कार्यकाल था 1884 से लेकर के 1888 तक का। तो ये हमारा हो गया पहला इम्पोर्टेंट ईयर। चलिए अब आते हैं अगले इम्पोर्टेंट ईयर पे। और इतना आप याद रखिएगा कि Congress के सेशंस होते रहे हैं हर साल, ऑलमोस्ट हर साल। आ, कुछ कुछ आ, साल जैसे 1930 में, 1941 से 45 45 तक कुछ साल सेशंस नहीं हुए हैं। ठीक है, अब जो हमारा नेक्स्ट सेशन है, मतलब नेक्स्ट ईयर है, जो महत्वपूर्ण ईयर है, वह है 1892। और यह इंपॉर्टेंट ईयर क्यों है? क्योंकि इस समय ब्रिटिश एक एक्ट लेकर के आई ब्रिटिश गवर्नमेंट, और वो एक्ट है Indian Councils Act 1892। तो आप ये जानिए कि जब से ब्रिटिश आई है, ईस्ट इंडिया कंपनी आई, फिर वो बाद में क्राउन ने, मतलब ब्रिटिश क्राउन ने अपना आधिपत्य जमाया, तो हमेशा कुछ ना कुछ एक्ट्स आए। जैसे पहले चार्टर एक्ट्स आए होंगे, आपने नाम सुना होगा, चार्टर एक्ट ऑफ 1873, ऑफ 93, 1813, 1833, फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 आया। उसी प्रकार से ये इंडियन काउंसिल्स एक्ट आए। तो आप याद रखिएगा कि तीन इंडियन काउंसिल एक्ट आए हैं। सबसे पहला है 1861 में आया, फिर हम अभी 1892 की बात कर रहे हैं, और तीसरा आया 1909 में। और ये जो 1909 वाला काउंसिल्स एक्ट है, इसे आप लोग मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म से भी जानते होंगे। तो जो ये एक्ट आया इंडिया इंडियन काउंसिल्स एक्ट, आप लोग जान लीजिए कि ये क्या मतलब है, ये क्यों आया। तो 1858 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 जब आया था तो उस टाइम इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल बना। जो इस वक्त हमारा जो लोकसभा है, जो ये त, आ, हम लोग देखते हैं अपना पार्लियामेंट्री स्ट्रक्चर, वो उस उसी टाइम से बन गया था। तो ब्रिटिश को भारत में शासन करने के लिए भारतीयों की आवश्यकता थी, और साथ के साथ ही जब Congress बन गया और भी ऐसे एसोसिएशंस बनते रहे, तो हम लोग भी, हमारे नेशनलिस्ट भी लगातार जोर देते रहे कि हमारा भी रिप्रेजेंटेशन हो, मतलब एडमिनिस्ट्रेशन में, लॉ मेकिंग में। तो इसलिए ये इंडियन काउंसिल्स एक्ट आए, इसे हिंदी में बोलते हैं भारतीय परिषद अधिनियम। तो 1861 के बाद 1892 वाले में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये हैं कि इसमें अतिरिक्त सदस्यता, अतिरिक्त सदस्यता मतलब नॉन ऑफिशियल मेंबर्स मेंबरशिप, तो इसमें कुछ बस नंबर ही बढ़ाया गया, जैसे केंद्रीय परिषद में, केंद्रीय परिषद मतलब central legislative, imperial legislative council, मतलब जो इस वक्त हमारा लोकसभा आप मान लीजिए वो, तो उसमें सदस्यता को बढ़ाकर कम से कम, कम से कम मतलब एटलीस्ट मिनिमम टेन और अधिकतम सोलह तक कर दी गई। अधिकतम सोलह मतलब इत, मैक्सिमम इतना रहेगा और मिनिमम इतना रहेगा। और थोड़े चेंजेस और किए गए। तो ये लोग क्या करते थे ब्रिटिश कि हम लोगों को एक तरीके का carrot and stick approach policy अपनाते थे। ये आपने सुना होगा डिवाइड एंड रूल पॉलिसी। मतलब ये क्या क्या पॉलिसीज़ होती हैं, जैसे कैरेट एंड स्टिक अप्रोच क्या हुआ कि हमने थोड़ी सी गाजर दी और फिर मार भी लगा दी, मतलब हम बहुत थोड़े थोड़े ये हमें रिवॉर्ड्स देते थे कि अभी और वेट करो, अभी और वेट करो। तो बस इन्होंने हमें क्या अलाउ किया कि बजट पर सवाल पूछने की अनुमति मिली कि आप बस अभी डिस्कस कर सकते हैं और उसमें ज़्यादा नहीं, जो कि हम देखते हैं अभी हमारे करंट सिस्टम में हम प्रॉपर बजट पे वोट्स होते हैं और ये लोकसभा से पारित होता है, फिर प्रेसिडेंट साइन करते हैं, पर उस टाइम ऐसा कुछ भी नहीं था। ठीक है, तो अब हम आते हैं अपना, हमने अभी तक दो मेन ईयर कवर किए, 1885, फिर हमने 1892। अब हम आते हैं अगले इम्पॉर्टेंट ईयर पे जो कि है 1904। 1904, 1904, 1904। ये क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि अगेन इस इस बार भी ब्रिटिश एक नया एक्ट लेकर के आई, इसका नाम है इंडियन यूनिवर्सिटीज़ एक्ट, मतलब इसको हिंदी में बोल सकते हैं भारतीय विश्वविद्यालयों अधिनियम। और ये क्यों पारित हुआ? तो आ, उस टाइम 1903, मतलब इसे एक साल पहले ब्रिटिश ने, 1903 इससे एक साल पहले ब्रिटिश ने के जो वॉइस रॉय थे लॉर्ड कर्जन, जो कि इंडिया में उस समय थे, उन्होंने ये डिक्लेयर कर दिया कि अब इंडिया जो कैलकाटा है, जो आ, उस वक्त का जो हॉट स्पॉट था पूरा Nationalism का, उसके बंटवारे का डिक्लेरेशन कर दिया। उसके बाद से थोड़ा अपना जो एक नवयुवकों का एक योगदान होता है वह बढ़ गया था FreedomStruggle में उसके बाद से। तो उसको रोकने के लिए, उसको कर्ब करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए ये अधिनियम पारित हुआ, जिसमें ये डिसाइड हुआ कि अब यूनिवर्सिटीज़ में इनका ब्रिटिश का प्रतिनिधित्व बढ़ेगा, मतलब अब British would have more control, मतलब अब वो ज़्यादा कंट्रोल करेंगे यूनिवर्सिटीज़ को, और ये सिर्फ इसलिए ताकि क्रांतिकारी गतिविधियों को नियंत्रित किया जा सके। ब्रिटिश का मानना था कि ये जो यूनिवर्सिटीज़ हैं ये फैक्ट्रीज़ हैं ऑफ पॉलिटिकल रेवोल्यूशनरीज, तो उन्हें लगता था कि इनको रोकना पड़ेगा, इनको कंट्रोल करना पड़ेगा। और हम जानते भी हैं कि कुछ Extremists जैसे बाल गंगाधर तिलक, ये बहुत ही एग्रेसिवली फोकस करते थे कि जनमानस जुटे और नवयुवक जुटे, जिनमें नया खून है, नया जोश है, वो आए अपने FreedomStruggle में। तो उन्होंने जैसे शिवाजी फेस्टिवल और गणपति फेस्टिवल 1896, 1894 में स्टार्ट किया था और इन सब में उन्होंने नवयुवकों को बहुत साथ में लिया था। तो ये वो समय था जब 1903 का बंगाल का पार्टीशन की बात की गई और ये सब हुआ, तो नवयुवकों का नवयुवकों का जोर बढ़ रहा था। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि ये इंडिया यूनिवर्सिटीज़ एक्ट क्यों आया। तो इसके बाद जब ये आया तो हम लोगों में, सारे नेशनलिस्ट में और देशवासियों में इसके प्रति और आक्रोश उठा और और तरीके से लोगों ने इसका विरोध किया। फिर अब हम आते हैं अगले इम्पॉर्टेंट ईयर पे और ये है 1905। ये 1905 काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि जो मैं आपको बता रही थी बंगाल के विभाजन की बात की बता रही थी, जो कि ब्रिटिश ने घोषित कर दिया था 1903 में ही, वह फाइनली उन्होंने 16 अक्टूबर को दो भागों में बंगाल को विभाजित कर दिया। और उन्होंने अपना रीज़न क्या दिया विभाजन का कि हम अच्छे से एडमिनिस्ट्रेशन में हमें दिक्कत आ रही है, हम अच्छे से एडमिनिस्टर नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए हमें विभाजन करना पड़ रहा है। जबकि मेन रीज़न ये था कि Nationalism इतना बढ़ चुका था, लोग इतना ज़्यादा जागरूक हो चुके थे कि इनको समझ में आया कि ये चीज़ तोड़नी पड़ेगी, इसको रोकना पड़ेगा, इसीलिए विभाजन करना होगा। तो उन्होंने विभाजन भी इसी तरीके से किया, जो दो हिस्से बनाए उसमें ऐसा किया कि एक हिस्सा मुस्लिम डोमिनेटेड, एक हिस्सा हिंदू डोमिनेटेड, एक हिस्सा हिंदी स्पीकिंग ज़्यादा और एक हिस्सा बंगाली स्पीकिंग ज़्यादा। इस तरीके से उन्होंने बहुत ही दिमाग लगा करके स्ट्रैटेजिकली ये डिवीजन किया था, जो कि Congress उस समय ये चीज़ को समझ चुकी थी। और उस टाइम के हमारे ये जो वॉइसरॉय थे ये लॉर्ड कर्जन थे। और 1905 के राष्ट्रीय Congress, ठीक है दोस्तों, तो ये मैंने आपको बताया कि ये बंगाल का विभाजन हुआ। अब 1903 से लेकर के 1905 तक ये दो साल में अपने जो Congress के Moderates थे, इन लोगों ने बहुत एक बड़े पैमाने पर सभाएं की और पिटिशंस लिखे ब्रिटिश को, पर ब्रिटिश नहीं माने और विभाजन कर दिया। तो परिणाम स्वरूप जब 1905 1905 का बनारस सेशन हुआ तो और उसके जो अध्यक्ष थे गोपाल कृष्ण गोखले, ये एक मॉडरेट थे। तो जब ये सेशन हुआ तो इस सेशन में ये डिसाइड किया गया कि अब स्वदेशी और बॉयकॉट मूवमेंट चलाना होगा। स्वदेशी और बॉयकॉट, स्वदेशी मतलब हम अब अपनी ही चीज़ें यूज़ करेंगे और बॉयकॉट मतलब अब हम ब्रिटिश की सारी वस्तुओं को ना तो हम उनके सामान मंगाएंगे और ना ही हम उनके कोर्ट्स जाएंगे, ना ही हम कोई गवर्नमेंट टाइटल लेंगे, हम इन सब का बॉयकॉट करते हैं। ये चीज़ किया गया।
फिर आता है इसके बाद 1906, उसका अगला साल ही। उसके अगले साल ये हुआ कि ये अधिवेशन, हम बात करेंगे क्या मेन मेन चीज़ें हुई, तो मेन चीज़ ये हुई कि ये आपको याद रखना है कि कलकत्ता, उसके 1905 में बनारस का अधिवेशन था, उसके बाद कलकत्ता अधिवेशन हुआ और इसके प्रेसिडेंट थे दादा भाई नवरोजी। इनको grand old man of India भी बुलाते हैं। ये बहुत ही रेस्पेक्टेबल पर्सनालिटी थे, Moderates, Extremist, इवन ब्रिटिश तक इनकी बहुत रेस्पेक्ट करते थे। और वैसे तो ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड पे विश्वास रखते थे, मतलब ये इनकी उग्रवादी सोच नहीं थी, ये Extremist टाइप नहीं सोचते थे, पर ये इतने इन्होंने ये इस चीज़ को बहुत वेहमेंटली, बहुत अच्छे से क्लियरली बोला और इसका अपोज करते थे जिस जिस तरीके से ब्रिटिश अपने देश से पैसे लूट रही थी। मतलब उन्होंने इस थ्योरी को बोला कि ये ड्रेन ऑफ वेल्थ है, मतलब इकोनॉमिक ड्रेन है ये ब्रिटिश एक तरीके से हमें बस और बस एक मार्केट बनाई हुई है जहाँ पर वो अपने सामान ला के यहाँ पर डाल देती है और हमसे हमारे सारी रॉ मटेरियल्स हमसे लेकर के जाती है। तो ये इन सब चीज़ों पे इन्होंने काफ़ी काफ़ी वोकल थे और इन्होंने काफ़ी आवाज़ उठाई थी। तो चलिए अब हम अभी इस वक्त के मेन पॉइंट पे आते हैं कि 1906 क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कलकत्ता अधिवेशन जो हुआ था जिसके प्रेसिडेंट दादा भाई नवरोजी थे, उन्होंने स्वराज की मांग की। मतलब स्वराज मतलब सेल्फ रूल, और स्वराज की मांग की ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अपना एक लैंडमार्क इवेंट है अपने FreedomStruggle में, क्योंकि इसके बाद से अब हम लोग अग्रसर हो रहे हैं। पहले स्वराज की बात कर रहे हैं, सेल्फ रूल, फिर हम डोमिनो डोमिनियन स्टेटस की बात करेंगे, फिर हम उसके बाद बात करेंगे पूर्ण स्वराज की। तो ऐसे हमारा प्रोग्रेसिवली हम आगे बढ़े हैं। तो स्वराज की मांग की गई और 1906 इसी साल आ, मुस्लिम लीग की भी स्थापना हुई। मुस्लिम लीग भी ने भी अपने FreedomStruggle में और अपने NationalMovement में एक बहुत बड़ा रोल अदा किया है। हम लोग देखेंगे कि कैसे मुस्लिम लीग बना, कैसे पहले मुस्लिम लीग ने सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम्स के इंटरेस्ट की बात करी, फिर बाद में इन्होंने ब्रिटिश के ख़िलाफ़ गए खिलाफत मूवमेंट के टाइम और Congress के साथ हुए, और उसके बाद फिर कैसे ये 1937 और उसके बाद इन्होंने इस्लाम इन डेंजर की बातें करी, और उसके बाद इन्होंने ये टू नेशन थ्योरी लेके आए और फाइनली अपने भारत का पार्टीशन हुआ 1947 में। तो चलिए बात करते हैं मुस्लिम लीग की स्थापना की। तो ये दिसंबर 1906 में बन गया था और इसको मेन तीन लोग आप याद कर सकते हैं, एक वकार उल मुल्क, एक मोहसिन उल मुल्क और एक नवाब सलीमुल्लाह। तो ये तीन लोगों ने मिलके बनाया था।
और इससे रिलेटेड एक चीज़ और हुई कि नाइनटीन हंड्रेड सिक्स में ही एक शिमला डेप्यूटेशन था। शिमला डेप्यूटेशन था जिसमें कुछ मुस्लिम लीडर्स जैसे कि आगा खान, ये लोग ये लोग शिमला में जा कर के लॉर्ड मिंटो जो नाइनटीन नाइन नाइनटीन नाइन तक रहे हैं, जो एक वॉइस रॉय थे, उनसे जा कर के ये लॉर्ड मिंटो से मिले और उन्होंने बोला कि हमें मुस्लिम के इंटरेस्ट की रक्षा करनी है, तो आप कुछ ऐसा एक पॉलिसी या रिफॉर्म लाइए जिसमें हमारी बात करिए। तो उसके बाद से ही ये मुस्लिम लीग बना और ये लोग मुस्लिम लीग के प्रोमिनेंट मेंबर्स बने। ठीक है, तो दो इवेंट आपको पता चल गए उन्नीस सौ छह में। सबसे पहला तो सेल्फ रूल की बात की गई जब दादा भाई नवरोजी की अध्यक्षता में स्वराज की मांग की गई, और दूसरा मेन इवेंट हो गया अपना मुस्लिम लीग, जो ये मुस्लिम लीग बनता है। ठीक है, अब हम आते हैं नाइनटीन सेवन पे। अभी हम देख रहे हैं कि दोस्तों कैसे आ, सारे years ये सब nineteen hundred four, nineteen five, nineteen six, nineteen seven सब लगातार कितने इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि इन सब में कॉन्जिक्यूटिवली कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट घटनाएं होती रही हैं। तो नाइनटीन सेवन भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। और ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जैसे नाइनटीन फाइव में बनारस का अधिवेशन हुआ, फिर नाइनटीन सिक्स में कलकत्ता का अधिवेशन हुआ, वैसे ही नाइनटीन सेवन में सूरत अधिवेशन मतलब सूरत का जो सेशन हुआ, तो इसमें Congress का विभाजन हो गया। Congress का विभाजन क्यों हुआ? इसलिए दोस्तों क्योंकि जब Congress स्टार्टिंग में बना था तब Congress में Moderates ज़्यादा थे। Moderates में अपने जैसे गोपाल कृष्ण गोखले हो गए, दादा भाई नवरोजी, फिरोज शाह मेहता, ये सब लोग हो गए। तो ये लोग एक इन लोगों का एक अलग विचार था। ये लोग चाहते थे कि एक सेट तरीके से हम लोग स्ट्रगल करें। तो जैसे हम लोग बहुत ही इनका फेमस है P P P, prayer petition propaganda, इनका ये मेथड था। फिर इसके बाद धीरे धीरे Extremists आने लगे, जैसे लाल बाल पाल, लाल गंगा, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, इनको हम लोग बोलते हैं गरम दल। मतलब ये Extremists थे। ये वो लोग थे जिन्हें ब्रिटिश में, मतलब ब्रिटिश सरकार में बिल्कुल भी फेथ नहीं था। ये बोलते थे कि इन इनको तो हमें इंडिया में बिल्कुल भी नहीं रखना है, ये जाएं और इन्हें मासेज में, मतलब इन्हें इन्हें मासेज में, मासेज मतलब जनमानस में, लोगों में, पॉपुलेशन में, हमारे देश के लोगों में बहुत ज़्यादा फेथ था। तो इन दोनों के जो तरीके थे, गरम दल और नरम दल, इनमें बहुत ही इनके जो विचारों में काफ़ी मतभेद था और ये अलग-अलग तरीके से सोच सोचते थे। तो अब हम बात करते हैं कि ये विभाजन इस वक्त क्यों हुआ। सोच तो अलग थी पर विभाजन क्यों हुआ? तो दो प्रमुख रीज़न हैं। दो प्रमुख रीज़न ये हैं कि जब आ, स्वदेशी और बॉयकॉट मूवमेंट स्टार्ट हुआ 1905 में, उसके बाद सेल्फ रूल की बात हुई, तो जो Moderates थे वो ये चाहते थे कि ठीक है अब मूवमेंट हो गया और डिवीज़न भी हो गया है, तो अब ये मूवमेंट बंद कर देना चाहिए और अगर मूवमेंट चला भी रहे हैं तो उसे सिर्फ और सिर्फ बंगाल तक सीमित रखना चाहिए। साथ के साथ ही वो ये बोल रहे थे कि जो बॉयकॉट है वो भी लिमिटेड आइटम्स में या लिमिटेड फील्ड्स में होना चाहिए, ना कि हर चीज़ का हम बॉयकॉट करने लग जाएं। मतलब जैसे कि जो काउंसिल है, काउंसिल में जितने भी इंडियन मेंबर्स हैं तो उस उनका बॉयकॉट मत करो, उनको जाने दो। पर यहीं पे जो Extremists थे वो बहुत ही अलग विचारधारा के थे, वो बहुत ही अलग विचारधारा के इस प्रकार थे कि उन्होंने बोला कि नहीं, अभी जो ये मूवमेंट है इसने ज़ोर, इसने मोमेंटम पकड़ रखा है, तो इसको ऑल ओवर इंडिया फैलाना चाहिए, इसको बंगाल के बाहर भी लेके जाना चाहिए, मतलब बंगाल भी और इसके बाहर भी, आजू बाजू जगह भी, ठीक है। और उन्होंने बोला कि जो बॉयकॉट चल रहा है उसको हमें और एक्सपैंड करना चाहिए, मतलब अब इनके काउंसिल्स में भी जो हमारे इंडियन मेंबर्स हैं इन लोगों को भी आ, मना करना चाहिए जाने से, हर जगह बॉयकॉट करना चाहिए। तो ये सब जो मतभेद उत्पन्न हो रहे थे इन सबको ले करके फाइनली ये सेशन में दोनों लोग अलग हो जाते हैं, नरम दल और गरम दल अलग हो जाते हैं। और ये देखिए, मैंने आप लोगों को इस वीडियो में यहाँ पर ये भी बता दिया है कि ये क्या रीज़न्स थे। नरम दल चाहते थे कि स्वदेशी और बॉयकॉट मूवमेंट बंगाल तक ही सीमित रहे, परंतु गरम दल स्वदेशी और बॉयकॉट मूवमेंट को बंगाल के बाहर भी फैलाना चाहते थे। This was the immediate reason. और जब ये सेशन था तो आप लोगों को ये सब नाम याद रखने चाहिए, क्योंकि ये जो अध्यक्ष हैं ये जनरली हमारे क्वेश्चंस में पूछ लिए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये हमने काफ़ी, आपने देखा कि कैसे एकदम घटना चक्र बदला, अपने बंगाल का भी पार्टीशन हो गया और मुस्लिम लीग का भी फॉर्मेशन हो गया और यहाँ पर Congress में भी विभाजन और स्प्लिट हो गया। ठीक है, अब हम आते हैं अगले इम्पॉर्टेंट ईयर पे, और ये है 1909, मतलब 1907 के बाद 1909। अब मैंने आपको पहले ही बताया था, अभी थोड़ी देर पहले एक इंडियन काउंसिल्स एक्ट की बात की होगी, तो उसमें मैंने बताया था कि तीन बार आया था, एक 1861, एक 1892 और एक 1909, जिसे हम लोग मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स भी बोलते हैं। ये वही है इंडिया काउंसिल एक्ट, मतलब इंडियन काउंसिल एक्ट, मतलब भारतीय परिषद अधिनियम। ठीक है, अच्छा अब ये बताइए कि इसे मॉर्ले मिंटो सुधार क्यों कहते हैं? मॉर्ले इसलिए बोलते हैं कि मॉर्ले उस टाइम के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, और मिंटो इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये उस टाइम के वॉइसरॉय थे। ये जो अभी मैंने एक वर्ड यूज़ किया है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, ये एक पोजीशन था जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, मतलब अपने 1857 वॉर के बाद बना था। और ये वॉइसरॉय जो हम लोग वर्ड यूज़ करते हैं ये भी उसी act government of India act 1958 में आया था। ठीक है, तो अब हम लोग जब आगे बढ़ रहे हैं, मॉर्ले मिंटो सुधार ये घोषित हुआ। अच्छा, आप लोग इस चीज़ को समझना, मैंने एक टर्म बताया था कि ब्रिटिश एक पॉलिसी का यूज़ करती थी, carrot and stick approach. Carrot and stick approach, ये एक तरीके से आप डिवाइड एंड रूल जैसा ही समझिए कि पहले क्या ब्रिटिश को एक दिख गया कि ये तो बहुत अच्छा हुआ कि मॉडरेट और Extremist अलग हो गए, क्योंकि ब्रिटिश को ज़्यादा खतरा मॉडरेट से नहीं था, क्योंकि Moderates को ब्रिटिश में एक तरीके से विश्वास था कि ये जो एक तरीके से पॉलिटिकल रिफॉर्म ला रहे हैं। ब्रिटिश को सबसे ज़्यादा खतरा Extremist से था, और Extremist के बाद एक और बड़े लेवल पे जाकर के जो रेवोल्यूशनरी क्रांतिकारी हैं, जो कि वो आ, वो लोग थे जो कि ऐसे एक्शंस, असैसिनेशन मतलब गोली मार देना या बम से उड़ा देना, ऐसी ही चीज़ों पे विश्वास करते थे, इन सब लोगों से ज़्यादा खतरा था। तो जब Congress में बंटवारा हुआ तो क्या किया ब्रिटिश ने, इन्होंने Moderates को अपीज़ करने के लिए, Moderates Moderates को खुश करने के लिए बोला कि हम तुम्हारे लिए रिफॉर्म लेके आते हैं, हम सुधार लाते हैं, भारतीय परिषद अधिनियम, Indian Councils Act, हम तुम्हारा रिप्रेजेंटेशन और बढ़ाते हैं। और इन्होंने देखा कि Extremist तो अब अलग थलग हो चुके हैं, तो इन्होंने अपना शुरू किया Extremist के ऊपर काफ़ी तगड़े तरीके से रिप्रेशन करना, मतलब इन्होंने उनके ऊपर काफ़ी दबाव डालना शुरू किया। तो जैसे दबाव डालने में हम कैसे बता सकते हैं कि उन्होंने 1900 एंड जैसे ही ये स्प्लिट हुआ है 1907 से लेकर के 1911 के बीच में ब्रिटिश पांच बहुत ही रिप्रेसिव एक्ट्स लेकर के आई है। रिप्रेसिव एक्ट्स जैसे एक सिडिशियस सिडिशंस एक्ट करके है, ऐसे ही बहुत से एक्ट लेके आई है। तो सिडिशन में इन्होंने अपने जो बाल गंगाधर तिलक थे, ये आ, कुछ आ, वो लिखते थे, जैसे ये कुछ जर्नल्स और कुछ न्यूज़पेपर्स लिखते थे। तो ये केसरी हो गया, मराठा हो गया, ये कुछ लिखते थे। केसरी ये मराठी में लिखते थे और मराठा ये English में लिखते थे। तो इन्होंने केसरी में कुछ लिखा जो कि ब्रिटिश के अगेंस्ट था, मतलब उन्होंने उसमें ब्रिटिश की आलोचना की। और यही समय था कि ब्रिटिश अब उनके ऊपर धा, वो धावा बोल सकती थी, और ब्रिटिश ने उनके उनका दमन करने के लिए ये जो एक्ट, बहुत सारे एक्ट्स थे, जैसे मैंने अभी आपको एक बताया कि एक ये एक्ट मैंने अभी आपको बताया कि ये 1907 से 1911 के बीच में काफ़ी पांच काफ़ी सख्त लॉ लाए थे। जैसे एक मैंने अभी आपको सिडिशियस मीटिंग्स एक्ट, एक ये लेके आए थे और ऐसे ही लाए। तो जब इन्होंने तिलक को भी ऐसे ही एक एक्ट में गिरफ्तार किया कि इन्होंने ब्रिटिश के खिलाफ लिखा है, और इन्हें नाइनटीन तिलक को, बाल गंगाधर तिलक को 1908 से 1914 तक के लिए बर्मा के जेल में रखा, मतलब इन्हें गिरफ्तार किया। तो आपने नोटिस किया कि किस तरीके से इन्होंने Moderates और Extremists के साथ अलग-अलग व्यवहार किया। और अब हम आते हैं मेन पॉइंट में, 1909 में क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं। तो सबसे पहला तो ये कि ये रिफॉर्म हुआ, रिफॉर्म आए जिन्हें हम लोग इंडिया काउंसिल एक्ट भी बुलाते हैं ऑफ 1909, ये भी बुलाते हैं। अब इसमें आपको दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखनी हैं। मैंने आपको भी बताया था, एक शिमला डेप्यूटेशन हुआ था, शिमला डेप्यूटेशन के बारे में बताया है जो कि 1906 में हुआ था, जिसमें वाका, अ, अ, ये आगा खान और ये नवाब सलीमुल्लाह और मोहसिनुल मुल्क ये सब गए थे, बात किया था इन्होंने जा कर के ब्रिटिश से और बोला था कि मुस्लिम के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने में वो ब्रिटिश इनकी मदद करें। तो इसीलिए ये पहली बार सेपरेट इलेक्टोरेट्स का कॉन्सेप्ट आया और ये बहुत ही डेट्रीमेंटल था अपने Freedom Struggle में, और ये आया है। और बच याद रखिएगा दोस्तों, ये 1909 में आया है और ये 1947 तक रहा है। ये सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं गया, और सेपरेट इलेक्टोरेट बल्कि हर एक्ट के साथ, जैसे अभी हम लोग बाद में एक अगले वीडियो में हम बात करेंगे government of India nineteen government of India 1919 act, इसमें हम बात करेंगे कि जो सेपरेट इलेक्टोरेट है इन्होंने बाकियों के लिए भी बढ़ा दिया, मतलब सिख भी ले आए थे अपने एंग्लो इंडियंस और उन सब के लिए भी ऐड कर दिया। तो हम ये नोटिस कर रहे हैं कि ये बहुत ही डेट्रीमेंटल स्टेप था और ये अगेन ये एक तरीके का डिवाइड एंड रूल पॉलिसी के तहत ही था, जिस तरीके से कि इन्होंने नोटिस किया कि अब हमें एकदम अलग करना है। और जो हम बात करते हैं ये सांप्रदायिकता की और इन सब की, ये सब ही जेनेसिस थे, यहीं सब से इन सब चीज़ों की स्टार्टिंग हुई है। और दूसरी चीज़ और भी क्या इन्होंने बाकी और क्या एक्स्ट्रा चीज़ें लाई कि कुछ एक्स्ट्रा मेंबर्स ऐड कर दिए, बाकी इन्होंने ब, जो बजट पास होता है उस पर और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस पूछना अलाउ कर दिया। और एक चीज़ इन्होंने और की, जो वॉइस रॉय का एग्जीक्यूटिव काउंसिल होता है, वॉइस रॉयज एग्जीक्यूटिव काउंसिल, उसमें इन्होंने पहली बार फॉर द फर्स्ट टाइम एक इंडियन, एक इंडियन को ऐड किया, एक पहली बार एक इंडियन को ऐड किया। और 99 में याद रखिएगा कि जो इंडियन आए थे <clears throat> ये सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा थे, तो ये पहले इंडियन थे जो कि 1909 में ऐड हुए थे।
ठीक है, तो ये हमारे 1909 के ImportantEvents हो गए हैं। अब हम आते हैं 1911, मतलब उससे दो साल बाद की क्या महत्वपूर्ण घटनाएं रही हैं। तो 1911 में हमने अभी नोटिस किया था कि जो 1905 में बंगाल को विभाजन, बंगाल का विभाजन हुआ था, ये इस टाइम जो वॉइस रॉय थे ये हार्डिंगे थे, हार्डिंगे थे और ये डिसाइड हुआ कि अब बंग भंग को, मतलब ये डिवीज़न को आ, रोकना है, मतलब डिवीज़न को एनल करना है, समाप्त करना है और वापस से यूनाइट कर देना है। दूसरी चीज़ क्या डिसाइड किया कि जो अभी तक का कैपिटल था, जो कलकत्ता कलकत्ता कैपिटल था, उसको बदल करके अब दिल्ली को राजधानी बनाने की घोषणा की गई। और ये दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। 1911 से आप ये याद रखिएगा कि जो हार्डिंगे ये वॉइस रॉय थे, ये जब जा रहे थे 1912 में ये एंटर कर रहे थे चांदनी चौक के थ्रू दिल्ली में, तब इनके ऊपर बम फेंका गया था। ये रास बिहारी बोस थे और सचिन सान्याल थे, इन्होंने बम फेंका था। ये जो मैं आपको बता रही थी एक रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ की, कि ये जो इंडिविजुअल लेवल पे काम करते थे, ये ये किसी संगठन या ग्रुप में एक साथ जत्थे में नहीं रहते थे, ये अकेले काम करते थे। और ये सारी एक्टिविटीज़ और भी बढ़ गई थी 1907 के बाद, क्योंकि 1907 में के बाद सूरत स्प्लिट के बाद Congress थोड़ा अलग थलग हो गया था। जो Extremists थे वो थोड़े अलग हो गए थे, जैसे तिलक जेल चले गए थे, बाकी Extremists भी अलग थे और Moderates चला रहे थे Congress को, तो उस टाइम इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था Congress. हाँ, तो अब अगला, जैसे मैं भी आपको वही रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ की बात कर रही थी, ये रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ वो थे जो इंडिविजुअल हीरोइक एक्शन पे विश्वास करते थे। ये इस टर्म का मतलब है इंडिविजुअल हीरोइक एक्शन, ये है कि हम अकेले अकेले एक लेवल पे काम करेंगे, ठीक है। और दूसरे रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ क्या हैं, जो अंडरग्राउंड काम करते थे, मतलब अंडरग्राउंड लेवल पे अंडरग्राउंड काम करता। अंडरग्राउंड क्या मतलब, वो सामने नहीं आ रहे हैं। जैसे कुछ कम थे, बंगाल का एक काफ़ी फेमस है अनुशीलन समिति, ये आप लोगों ने सुना होगा, अनुशीलन समिति ये काफ़ी फेमस है। ऐसे ही हर जगह ऐसे बन गए थे, अनु बॉम्बे में कुछ था, पंजाब में कुछ बने हुए थे। तो अनुशीलन समिति इसलिए फेमस है क्योंकि इससे रिलेटेड अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस है, इसी अनुशीलन समिति से रिलेटेड अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस है, जिसमें अरबिंदो घोष और ये बारिंद्र कुमार घोष ये पकड़े गए थे और इन पे केस भी हुआ था, अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस।
तो ये सब वो थे ये जो कि बहुत ही एक्सट्रीम एक्शंस लेते थे कि ये लोग डिसाइड करते थे असैसिनेट, असैसिनेट मतलब गोली मारने का, कि कोई बड़े-बड़े ब्रिटिश अधिकारियों को, ऑफिसर्स को गोली मार के दहशत क्रिएट करना है। तो उसी टाइम ये 1913 का टाइम है जब गदर पार्टी फॉर्म हुई है और ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है गदर फा-, अ, पार्टी, अ, का फॉर्म होना, क्योंकि ये इंडिया में नहीं हुई थी। ये जितने भी अपने, अ, इंडियंस थे जो कि बाहर थे, अ, सैन फ्रांसिस्को मतलब यूएस में थे, अमेरिका में थे, जो कनाडा में थे, ये वो लोग थे, इन्होंने फॉर्म किया था और इन्होंने डिसाइड किया था कि हम सारा असलहों मतलब सारे वेपन्स और इन सब का जुगाड़ करेंगे और फिर हम इंडिया में अलग-अलग जगह पर अटैक करेंगे। तो इन्होंने एक अटैक का भी डिसाइड किया था कि 1915 में करेंगे, तो पर ये हो नहीं पाया और ये ट्रेचरी हुआ, मतलब इनका किसी से, किसी ने इनका वो, अ, अ, ट्रेचरी किया और ये पकड़े गए। तो इसके कुछ मेन याद कर लीजिए कि इस क्रांतिकारी संगठन के क्या प्रमुख नेता थे, लाला हरदयाल, अ, रास बिहारी बोस, भगवान सिंह इत्यादि। तो ये गदर पार्टी, अ, इम्पॉर्टेंट है। अब हम आते हैं अपने इस वीडियो के आखिरी, अ, महत्वपूर्ण घटना पे जो कि 1916 में हुआ और ये था अगेन वेरी इंपॉर्टेंट। इस सेशन में दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं इस, अ, ईयर में और वो दोनों ही रिलेटेड हैं Congress, अ, सेशन से। और वो दोनों क्या हैं कि पहला ये है कि जो मॉडरेट थे और जो Extremists थे वो दोनों साथ आ गए। उन्होंने रियलाइज़ किया कि हम ऐसे जब तक अलग हैं हम तब तक वीक रहेंगे, हम ऐसे काम नहीं कर पाएंगे। और क्योंकि बाल गंगाधर तिलक जेल में थे 1908 से 1914, तो जब वो बाहर आए तो वो और एनी बेसेंट, एनी बेसेंट भी काफ़ी सक्रिय हुई थी इस टाइम पे, उन्होंने मिल कर के काफ़ी कोशिश की कि Congress से में वापस जुड़ें और वापस से एक अहम भूमिका निभाई जाए अपने FreedomStruggle में। तो ये लखनऊ, और ये इम्पॉर्टेंट याद रखिएगा आप लोग कि जो ये सेशन हुआ था Congress का, ये लखनऊ में हुआ था, ये लखनऊ सेशन था, ये 1916 में हुआ था और इसमें दो महत्वपूर्ण घटनाएं हुई हैं। दूसरी ये आप लोग याद रखिएगा कि ये बहुत बड़ी घटना है, इसके बाद शायद ही मुस्लिम लीग और Congress के बीच में इतना कोई बड़ा पैक्ट साइन हुआ हो। तो मुस्लिम लीग और Congress के बीच में लखनऊ पैक्ट साइन हुआ। लखनऊ पैक्ट क्यों? क्योंकि लखनऊ में ही था। और ये पैक्ट क्या साइन हुआ? तो इसमें अब ये देखिए, वो जो सेपरेट इलेक्टोरेट की बात हुई थी वो इतना इंपॉर्टेंट और इतना एक तरीके से घातक हो चुका था कि Congress कभी नहीं चाहता कि अपने देश में एक किसी भी, अ, सांप्रदायिकता के नाम पर विभाजन हो। इस सेपरेट इलेक्टोरेट्सों पर Congress ने एक्सेप्ट करा कि ठीक है, मो-, सेपरेट इलेक्टोरेट्स, अ, मुस्लिम लीग, अ, करवा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। पर ये दोनों ने, Congress और मुस्लिम लीग ने मिलके ये डिसाइड किया कि अब ये लोग, इन लोगों का, अ, एक और साथ में डिमांड करेंगे, अ, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट से कि इन्हें सेल्फ रूल मिले और साथ के साथ ही जो भी काउंसिल्स हैं, इम्पीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है और जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है, इसमें इंडियंस का और भी मेंबरशिप और भी नंबर बढ़े। तो ये डिसाइड हुआ। दूसरा जो मैंने अभी आपको बताया कि नरम दल और गरम दल में समझौता हुआ। अब आप एक और हाँ, जैसे कि हर बार जब भी आप सेशंस को पढ़ें तो हमेशा ये देख लें कि वो कहाँ हुआ। तो ये हुआ लखनऊ में, ठीक है। फिर दूसरी चीज़ ये कब हुआ, 1916 में। और तीसरी चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि इसके प्रेसिडेंट कौन थे, तो इसके प्रेसिडेंट थे ए सी मजूमदार, अंबिका चरण मजूमदार, ठीक है। अब तो हमने 1916 थोड़ा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि क्या हुआ 1916 में मैंने अभी आपको बताया कि एक तो जो Congress का सेशन हुआ इसमें दो महत्वपूर्ण घटनाएं हुई, ठीक है। अब दूसरी चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो ये है, Home Rule League की शुरुआत हुई। Home Rule League दोस्तों उस टाइम पर वर्ल्ड वॉर वन चल रहा था, मतलब पूरे वर्ल्ड वॉर वन, एक बार मैं फिर से लिखती हूँ, वर्ल्ड वॉर वन चल रहा था और ये home rule home rule league एक तरीके से इसी वर्ल्ड वॉर वन के के अगेंस्ट में था, मतलब उसके उसके खिलाफ में एक तरीके का एक्ट था जिसमें ये आइडिया था बाल गंगाधर तिलक का और एनी बेसेंट का, और ये इन्होंने ये आइडिया लिया था आयरिश Home Rule League से। ये एक विदेश में भी यही सेम एक लीग ऐसा ही बना हुआ था, तो उन्होंने उससे एक आइडिया लिया और उन्होंने डिसाइड किया कि हम भी यहाँ पर चलाएंगे। और Home Rule League का मेन काम ये था कि जितने भी लोग थे उनको उनको अवेयर करना, ये मेन काम था, लोगों में अवेयरनेस फैलाने का, अवेयरनेस फैलाना, लोगों को अवेयरनेस फैलाना और लोगों को बताना उनके राइट्स के बारे में। तो ये कैसे इन्होंने डिसाइड किया, इन्होंने डिसाइड किया कि हम ये पैम्फलेट्स लिखेंगे, लाइब्रेरीज़ ऑर्गेनाइज़ करवाएंगे और लोगों में मीटिंग्स करेंगे और ऐसे अपने इसकी बात करेंगे। तो ये आप याद रखिएगा कि ये दो लोगों ने स्टार्ट किया था, एनी बेसेंट ने, एनी बेसेंट ने थोड़ा लेट स्टार्ट किया था, इन्होंने मद्रास में स्टार्ट किया था और ये स्टार्ट किया था इन्होंने सितंबर में, और बाल गंगाधर तिलक ने स्टार्ट किया था अप्रैल में, और ये दोनों ने ही स्टार्ट किया था 1916 में ही। तो और ये भी याद रख लीजिएगा कि जो बाल गंगाधर तिलक ने इन्होंने स्टार्ट किया था, इन्होंने कहाँ कहाँ स्टार्ट किया था, इन्होंने महाराष्ट्र में स्टार्ट किया था, सेंट्रल प्रोविंसेस में किया था, इन्होंने बेरार में किया था और महाराष्ट्र सेंट्रल प्रोविंसेस बेरार में किया था, और महाराष्ट्र में इन्होंने एक जो मुंबई है, मुंबई में नहीं किया था।
ठीक है। और जो एनी बेसेंट थी इन्होंने ऑल ओवर इंडिया फिर किया था, इन्होंने इंक्लूडिंग मुंबई भी ये वाली चीज़ Home Rule League को किया था। Home Rule League से दो तीन चीज़ें और इम्पॉर्टेंट है कि Home Rule League Congress का पार्ट नहीं बना अलग से, पर जितने भी Congress के इम्पोर्टेंट मेंबर्स थे <clears throat> जैसे कि मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, ये सभी पार्ट बने थे Home Rule League के, इन सब ने इसमें पार्ट लिया था। तो इस प्रकार से ये हमारे पूरे दस इवेंट्स कंप्लीट होते हैं, जिसमें मैंने आप लोगों को अगर एक शॉर्ट में अगर एक बार बताऊं तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या-क्या किया, हमने स्टार्ट किया 1885 और Congress की बात करी, फिर हमने 1892 और इंडियन काउंसिल एक्ट्स की बात करी, फिर हमने 1904 और इंडिया यूनिवर्सिटीज़ एक्ट की बात करी, फिर 1905 में बंग भंग मतलब बंगाल के पार्टीशन की बात करी, और उसके बाद ये डिसाइड किया कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट आया हमारा स्वराज की बात हुई, सेल्फ रूल की बात हुई, मुस्लिम लीग बना 1907 में, क्योंकि आइडियोलॉजीज़ अलग हो रही थी इसीलिए विभाजन हो गया। ये यही समय था कि जब ब्रिटिश सरकार ने काफ़ी फ़ायदा उठाया, एक मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म्स आया जिसका कोई ज़्यादा महत्व नहीं था, अपने ज़्यादा मदद नहीं कर पाया अपने FreedomStruggle में, आप लोगों के पेपर के हिसाब से तो महत्व है इसका। फिर 1911 में बंग भंग को समाप्त किया गया और ये राजधानी कैपिटल को बदला गया। 1913 Chadar party, ये वो टाइम था जब आ, क्योंकि Congress थोड़ा वीक था तो अंडरग्राउंड सेल्स बहुत चल रहे थे जो कि रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ करते थे, उसमें से Chadar party एक है। और ये लास्ट इवेंट हमारा हो गया 1916 का लखनऊ सेशन, और ये आपने देखा कि ये किस प्रकार से इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखा है तो मुझे ज़रूर बताएं कि आप लोगों को कमेंट सेक्शन में लिखें कि आप लोगों को और किस चीज़ पे वीडियो चाहिए, आप क्या-क्या टॉपिक्स चाहते हैं कवर करें, आपको कुछ सजेशंस देने हैं वीडियो से रिलेटेड तो वो भी दें। And show some love guys to this video. आप लोग इसको थोड़ा सपोर्ट करें, इसे सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, तो that would be really great and wonderful. And thank you for watching till now. Bye, take care.